बेतिया के नरकटिया गंज से एक बहुत ही चौकाने वाली खबर सामने आ रही है तरसल कुछ अपराधियों ने प्लास्टिक के गंड के दम पर एक रिटायर्ड लेबर इंस्पेक्टर को अगवा कर लिया था सतेंद्र कुमार ठाकुर बुलेरो से नरकटिया गंज लोट रहे थे तभी अचानक लॉरिया नरकटिया गंज में रोड के पास दो अपराधियों ने पिस्टल दिखा कर ठाकुर को अगवा कर लिया इसके बाद बदमाश फिरोती के तौर पर 25 लाक रुपए की दिमांड करनी उन्होंने शुरू कर दी अगले दिन बुलेरो चालक ने सुजबूज का परिचय देते हुए गोखुला ठाला के पास दूसरी गाड़ी में टक्कर मार दी इस टक्कर के बाद मौके पर ग्रामीरों की भीर पहुचने पर रिटायर्ड लेबर इंस्पेक्टर ने आप बीती सुनाई इसके बाद अपहरन के मामले का परदा फाश हो गया इस सूचना के बाद गोखुला स्टेशन के पास से ग्रामीरों ने एक अपराधी को धर दबोचा है और ठाकुर को अपराधियों के चंगुल से मुक्त करा लिया गया उड़र में लेकर पह समाई क्या पह समाई किसा पहसा है तो तो अधर ते सब कहुँचा ना में आपधी आप तो नहीं रोपा है वही चानबीन के बाद अपराधियों के पास प्लास्टिक वाला पिस्टल निकला है वहीं एक अपराधि को नकली पिस्टल के साथ पुलिस ने गिरफतार कर लिया अपराधियों के इस फिल्मी अंदाज की चर्चा अब चौक चौराहे पर हो रही है पंजाब के स्टी टीवी के लिए बेतिया से जिशान एहमत की रिपोर्ट अबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद